नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है सरकारी मंत्रा के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के बीच उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा 2021 के बारे में मैं बात करने वाला हूँ पूरी डिटेल्स में। सिलेबस क्या है, एज क्राइटेरिया, फुल डिटेल्स में मैं बात करूँगा। इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो अप्रॉक्स 9500 प्लस पोस्टों के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है, जिसका आवेदन जो है एक अप्रैल 2021 से स्टार्ट होगा। ऑनलाइन आप अप्लाई करना है। आइए डिटेल्स में बात करते हैं। इस ऑफिशियल notification को जो मैंने आप लोगों को इसकी OFFICIAL WEBSITE जो है यूपीपीआरबी की वेबसाइट से डाउनलोड किया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें सैलरी की बात करें तो नौ हज़ार तीन सौ रुपये से लेकर के चौंतीस हज़ार आठ सौ ग्रेड पे यहाँ पे आपका बयालीस सौ होगा। और इसमें आपको जनरल की यहाँ पे तीन हज़ार छः सौ तेरह पद हैं और ई डब्ल्यू एस का नौ सौ दो पद हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे दो हज़ार चार सौ सैंतीस पद है। अनुसूचित जाति के अट्ठारह सौ पंचानवे पोस्ट हैं और यहाँ पे अनुसूचित जनजाति के जो है एक सौ अस्सी पोस्ट यहाँ पे निकाले गए हैं। टोटल पद की बात करें तो नौ हज़ार सत्ताईस पोस्टों के लिए यहाँ पे आवेदन होना है। इसमें डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ पद जो है प्लाटून कमांडर और पीएससी के भी हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्रॉक्स चार सौ चौरासी पोस्ट हैं यहाँ पे। दोस्तों इसमें आपका चयन जो है होगा वो आपका रिटन एग्जाम और फिजिकल मेजरमेंट के बाद होगा। आवेदन की प्रक्रिया यहाँ पे आपको जो है एक अप्रैल 2021 से स्टार्ट होगी, 30 अप्रैल 2021 तक चलेगी, रात्रि के 12 बजे तक। इसमें चयन जो होगा आपका रिटेन प्लस फिजिकल प्लस आपकी मेरिट में, उसके बाद आपका जो है ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस के आधार पे किया जाएगा। आवेदन शुल्क की बात करें तो चार सौ रुपये आपको यहाँ पे निर्धारित किया गया है। एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे जो है ग्रेजुएशन की डिग्री यहाँ पे मांगी गई है और इसमें अगर आपके जो है नंबर कोई भी टाई होता है तो उस कंडीशन में आपके पास अगर ये क्वालिफिकेशन है, जैसे एन आई एल टी से जो है आपकी ओ लेवल की डिग्री है तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा, या प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की सेवा की है तो, या राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी एन सी सी का जो है बी ग्रेड का प्रमाण पत्र है तो उस कंडीशन में आपको जो है प्रेफरेंस दिया जाएगा अगर आपका मार्क्स जो है दो लोगों का टाई होता है उस कंडीशन में। और दोस्तों यहाँ पे जो है एज जो काउंट किया जाएगा एक जुलाई दो दो हज़ार इक्कीस के आधार पे किया जाएगा, जिसमें आपकी एज जो है मिनिमम आपकी 21 वर्ष प्राप्त की हो और मैक्सिमम आपकी age limit जो है 28 वर्ष हो।
तो दोस्तों ये रही एलिजिबिलिटी। और आपकी जो है ऑनलाइन लिखित परीक्षा में जो है सिलेबस क्या होगा, तो इसमें आपके समान हिंदी के सौ अंकों के जो है क्वेश्चन होंगे और मूल विधि, संविधान या सामान्य ज्ञान के जो है सौ अंक की जो है परीक्षा यहाँ पे ली जाएगी। और थर्ड जो होगा वो संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा होगा सौ नंबर का। और आपका जो है मानसिक अभिरुचि परीक्षण या बुद्धि लब्धि परीक्षा, तार्किक परीक्षा यानी जो है रीजनिंग की जो है सौ अंकों की परीक्षा हो, यानी टोटल जो है चार सौ नंबरों की परीक्षा यहाँ पे ली जाएगी। और इसकी जो है आपका टाइमिंग जो होगी दो घंटे यानी एक सौ बीस मिनट की ऑनलाइन परीक्षा ली जाएगी। अगर आपकी जो है परीक्षा एक से अधिक पालियों में होती है तो आपका जो है इसमें नॉर्मलाइजेशन का भी रूल लागू होगा। और आपको जो है क्वालिफाई करने के लिए सभी विषयों में लगभग आपके थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए और टोटल में आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स आने कंपलसरी हैं। अगर आप ये नहीं आता है तो आप क्वालिफाइंग जोन में नहीं रहेंगे फ्यूचर प्रेफरेंस के। हाइट की बात करें तो यहाँ पे जनरल ओबीसी के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर रखा गया है और अनुसूचित जाति के लिए जो है न्यूनतम एक सौ साठ सेंटीमीटर यहाँ पे हाइट रखी गई है। सेवेंटी नाइन सेंटीमीटर जो है सीना का जो है मेजरमेंट होगा और फुलाने के बाद एटी फोर सेंटीमीटर होना चाहिए। और अनुसूचित जनजातियों के लिए सतहत्तर सेंटीमीटर और फुलाने के बाद बयासी सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी न्यूनतम जो है पाँच सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है। और महिलाओं के लिए यहाँ पे हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर रखी गई है, अनुसूचित जाति की महिलाओं के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर। और महिलाओं के लिए वेट का भी यहाँ पे प्रावधान रखा गया, जिसमें आपकी न्यूनतम वेट जो है चालीस किलोग्राम होनी चाहिए। और फिजिकल मेजरमेंट में आपकी जो रनिंग होगी पुरुष के लिए 4.8 किलोमीटर की दौड़ होगी 28 मिनट में, और यहाँ पे महिला के लिए 2.4 किलोमीटर की दौड़ होगी 16 मिनट में। ये आपको कंपलसरी है, इतनी देर में आपको करना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट भी आप विजिट कर सकते हैं, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है H T T P double slash U P P B P B dot G O V dot in. इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली क्लिक करके आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जा सकते हैं।
तो दोस्तों इसमें आप लोगों को पहले आपका रिटर्न होगा, फिर आपका जो है फिजिकल लिया जाएगा, उसके बाद आपका जो है मेडिकल टेस्ट होगा। और इसमें एलिजिबिलिटी जो है एज में रिलैक्सेशन कितना प्रोवाइड किया जाएगा वो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। यहाँ पे अधिकतम पाँच वर्ष जो है एससी के लिए और एसटी के लिए जो भी उसमें आपको जो है पाँच वर्ष का रिलैक्सेशन दिया जाएगा अट्ठाईस वर्ष के बाद। उसके बाद आपको अन्य अन्य पिछड़ा वर्ग में आते हैं यानी ओबीसी में आते हैं तो आपको जो है पाँच वर्ष का इसमें भी अधिकतम आयु की सीमा के छूट आपको प्रोवाइड की जाएगी। और आपका जो है आपका जो है इसमें जो अगर ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो आपको जो है एज में रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा। अगर आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो आपको तीन वर्ष की भी छूट दी जाएगी इसमें आपको। तो दोस्तों इसमें अगर आपका जो है, अगर आप ओबीसी के कैंडिडेट हैं या एससी एसटी के कैंडिडेट हैं तो अगर आपको जो है एज में रिलैक्सेशन चाहिए तो आपका जाति प्रमाण पत्र एक अप्रैल 2020 के बाद का होना चाहिए और 30 अप्रैल 2021 के पहले का होना चाहिए। तो इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगर आपका जो है एज में रिलैक्सेशन चाहिए तो अगर इसके पहले का आपका है तो आप बनवा लें जाति प्रमाण पत्र। तो दोस्तों फर्स्ट स्टेप में आपके अप्लाई जब करेंगे तो आपको प्रथम चरण में जो है आपका रजिस्ट्रेशन करना होगा, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। सेकंड में आपको जो है जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आपका क्वालिफिकेशन डिटेल्स की वो सब कुछ फिल करना है। उसके बाद आपको थर्ड डिटेल्स में आपको पेमेंट जो है आपको करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे फ़ोटोग्राफ्स आपको कैसे जो है अपलोड करना है इसका यहाँ पे डिटेल्स दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद आपको जो है फॉर्म को सबमिट कर देना है। जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होगा मैं आप लोगों को अप्लाई करके भी बताऊंगा कि कैसे फॉर्म को भरना है। जो आपका एग्जाम होगा वो टोटल जो है 400 नंबरों का होगा। इसमें आपको जो है सामान्य हिंदी के ये जो है सिलेबस होगा आपका, और मूल विधि संविधान से आपके ये आपके सिलेबस में आएंगे ये क्वेश्चंस। सामान्य ज्ञान का भी यहाँ पे टॉपिक दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो और यहाँ पे नीचे जो है आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी का जो क्वेश्चंस है, जो चैप्टर्स हैं वो यहाँ पे दिए हुए हैं। इसी में से आपके जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। रीजनिंग के भी यहाँ पे डिटेल्स में दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं।
तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सरकारी मंत्रा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, मैं आप लोगों को इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से डेली जो है जॉब अपडेट लेकर के आता रहता हूँ। प्राइवेट जॉब अपडेट जैसे किसी भी बड़ी कंपनी का जो है कैंपस प्लेसमेंट या मिनी रत्न कंपनी या नवरत्न कंपनी का जो जॉब निकलता है उसकी जो है डिटेल्स मैं लेकर के आता रहता हूँ। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है notification के लिए कि मैं जैसे वीडियो अपडेट करूँ आपके पास जो है notification पहुँच जाए, तो आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। और दोस्तों, अगर आपको किसी भी क्वेरी अगर आपको इस वीडियो में अगर लगी हो तो कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। धन्यवाद।